आप सुन रहे हैं भगवानदास मोरवाल जी का उपन्यास हलाला, धारावाहिक रूप से। आज सुनिए भाग पाँच। धान पुराणों घी नयो और कुटुंब परिवार, उनको टोटो कहा करे जिनकी हस्ती पावे नार। ये दोहा हाजी खुदा बख्श उर्फ टटलू सेठ की बिचली बहू नजराना पर सौ फीसदी सही बैठता है। सुख हो या दुख, हारी हो या बीमारी, यानी कैसे भी हालात रहे हों, नजराना को पूरा मोहल्ला हमेशा हंसता मुस्कुराता देखता आया है। मजाल है किसी ने उसके चेहरे पर शिकन और माथे की त्योरियां चढ़ी हुई देखी हों। मोहल्ले के रिश्ते में लगने वाले तथा कथित व कथित चंचल देवरों की तो हालत ये है कि जब तलक वे अपनी इस हंसमुख भावज का मुंह न देख लें, उनका कोई काम सधता ही नहीं है। लगता है ऐसी ही कामनियों को लेकर हमारी ऋचाओं में यह वर्णित है कि यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। इन देवरों की क्या कहें, खुद हाजी खुदा बख्श के भी दिन तभी से फिरे हैं जब से ये नजराना उनके घर में बहू बनकर आई है। वरना इस खुदा बख्श नाम के खाती को कौन जानता था? किसने सोचा था कि ये खुदा बख्श एक दिन तीन तीन जेसीबी मशीनों का मालिक बन जाएगा? किसने सोचा था कि जिस खुदा बख्श को दिन भर रंदा चलाने से फुर्सत नहीं मिलती थी और जिसे पांचों वक्त की तो छोड़िए, एक वक्त की नमाज़ पढ़ने की फुर्सत नहीं मिलती थी, एक दिन हज कराएगा और पूरे गांव की गलियों व रास्तों को हाजी बन सीना तान कर खूंदता नजर आएगा। किसने सोचा था कि जिस खुदा बख्श को गांव के आधे से ज़्यादा सरमाएदार उसे जाति सूचक शब्द यानी खाती कहकर संबोधित करते थे, वही उनके लिए एक दिन टटलू सेठ हो जाएगा। इसे कहते हैं माथे की लकीरों का करिश्मा, कि पता नहीं कि इंसान का वक्त किसके भाग्य से बदल जाए। हालात ये हो गए कि जिसने भी सुना उसी के मन से रह रह कर बद्दुआ निकल रही है कि खुदा बख्श तूने अच्छा नहीं किया, जिस दौलत पर तू इतना इतरा रहा है, देखना एक दिन सब मटियामेट हो जाएगा, क्योंकि बेईमानी और हराम से कमाई गई दौलत के पाँव नहीं होते हैं। पता नहीं इसके पाँव कब डगमगा जाएं और चुपचाप खिसक कर किसी और को निहाल कर दे। वैसे भी जिस घर में औरत, वो भी नजराना जैसी भली और नेक औरत की इज्जत ना हो, उस घर का कोई काम सफल नहीं होता। हाजी खुदा बख्श भले ही इस बात को नहीं समझ पा रहा है, मगर है तो यही सही कि जाने आन बान समझी नहीं, होए चाहे चौदह बिदा बिदान, गयो वक्त आवे नहीं, भीकजी पचपच भिरे जहान। परेशान तो टटलू सेठ भी बहुत है, लेकिन वो करे भी तो क्या करे। उसके पिछले लड़के नियाज ने ये ठीक नहीं किया। उसने तो कव्वाम का हक भी कायदे से अदा नहीं किया, और तो और उसने कुरान की इस नसीहत का भी ख्याल नहीं रखा कि मर्द औरत पर कव्वाम है, इसीलिए अल्लाह ने उसको औरत पर तरजीह दी है। जबकि नजराना को तीन तीन बच्चों की माँ होने के बावजूद मोहल्ले में किसी ने अपने शौहर की बात तो दूर रही, मजाल है किसी से ऊंची आवाज़ में बात करते हुए देखा हो।
सच तो ये है कि बकौल कुरान के अन निसा की एक आयत नजराना ऐसी नेक औरत है जो न केवल अपने शौहर के हुक्म को मानने वाली है, बल्कि उसकी गैर मौजूदगी में अल्लाह की तौफ़ीक से उसके हक़ों की भी हिफाजत करने वाली है। टटलू सेठ के बिचले लड़के नियाज़ ने ऐसी ही नेक और भली औरत को एक झटके से किसी पुराने दरख्त की तरह उसकी जड़ों से उखाड़ कर फेंक दिया। उस नेक औरत को जिसके लिए शौहर को राज़ी और खुश रखना सबसे बड़ी इबादत है, जिसने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द्वारा फरमाए गए शौहर के हकों, जैसे जब कोई मर्द अपनी बीवी को अपने काम के लिए बुलाए तो ज़रूर उसके पास आए, भले ही वो चूल्हे पर क्यों ना बैठी हो, कि कभी नाफरमानी नहीं की। वो हकीमुल उम्मत हज़रत मौलाना अशरफ़ अली थानवी द्वारा रचित असली और मुकम्मल कशीदाकारी वाले बहिश्ती ज़ेवर में वर्णित मियाँ के साथ निबाह करने के तरीक़ों का मन से पालन करती रही है। उसने कभी शौहर की हैसियत से ज़्यादा खर्च मांगना तो दूर रहा, सोचा तक नहीं। उससे अपने कव्वाम से जो भी मिला अपना घर समझकर और चटनी रोटी खाकर बसर करती रही। यहाँ तक कि नियाज़ की अच्छी माली हालत होने के बावजूद नजराना ने कभी किसी चीज़ की फरमाइश नहीं की। यही टटलू सेठ पिछले कई दिनों से बेहद परेशान है। इतना परेशान तो वो तब भी नहीं रहा जब वो आए दिन लोगों का टटलू काटता और पुलिस उसके पीछे पीछे दौड़ती। इतना तो वो तब भी नहीं टूटा जब उसने पुलिस अधीक्षक के बेटे का तबीयत से टटलू काटा था। पुलिस अधीक्षक उसे ज़िंदगी भर नहीं भूल सकता कि उसका कैसे शातिर टटलूबाज से पाला पड़ा है। पूरे इलाके में हाजी खुदा बख्श के टटलू काटने के किस्से मशहूर हैं। किस तरह एक बार उसने और उसके दूसरे साथी रहमत ने दिल्ली के एक सेठ का टटलू काटा। इस किस्से को जब भी खुदा बख्श रस ले लेकर हुमकते हुए सुनाता है, तब सुनने वाले का रुआ रुआ मारे रोमांच और थ्रिल के कांपने लगता है। लपड़ लेंडी के भरे हुए चौतरे पर जब उसने पहली बार एक किस्सा सुनाया था, तब वहाँ मौजूद पूरा चौतरा मानो उसका मुरीद हो गया था। लगभग दर्जन भर अकर्मण्य युवाओं ने उसी समय मन ही मन एक बार तो ये प्रण सा ले लिया था कि ऐसी तैसी में जाए या मेहनत मजूरी, क्यों ना इस खुदा बख्श की तरह इसी धंधे को अपनाया जाए। मगर पुलिस अधीक्षक के बेटे का टटलू काटने के बाद पुलिस ने खुदा बख्श की जो हालत की, उसके बाद तब कहीं जाकर इन युवाओं के सिर से टटलूबाज बनने का भूत उतरा। हाजी खुदा बख्श की चाल में जो आज लोच है, वो उसी पुलिस अधीक्षक द्वारा अपनाए गए थर्ड डिग्री का नतीजा है। आज भी खुदा बख्श को लगता है मानो उसके तलुओं में नुकीली कीलें खुरकी हुई हैं, पिंडलियों की मांसपेशियों को जैसे आपस में कस दिया गया है और कमर में मानो अनगिनत खपच्चियाँ बंधी हुई हैं। ये अलग बात है कि खुदा बख्श का ये आखिरी टटलू साबित हुआ, मगर तब तक वो इतना इंतज़ाम कर चुका था कि आज उसके पास न केवल तीन तीन जेसीबी हैं, बल्कि हाईवे के किनारे कई एकड़ ज़मीन का भी मालिक है।
पहली बार जब खुदा बख्श लपरलेंडी के चौतरे पर रहस्य और रोमांच से भरे अपने इस कारनामे को सुना रहा था तो पूरा चौतरा सांसें रोके से सुन रहा था। मारे कौतूहल के लगभग दो दर्जन आंखें फैल और सिकुड़ रही थीं। इसे जरा आप भी सुने। तो भाई लाला, फजर की अजान के वक्त हमने बड़कली सू सूधी दिल्ली की मोटर पकड़ी। बस अड्डा पे पहले हमने हाथ मुँह धोया और फिर पैदल ही चल पड़ा मुर्गी की तलाश में। एक जगह हमने घणाई सारी मिस्त्री और बेलदार दिखाई दिया तो हम भी उनमें जा मिला। सबसे पहले एक सेठ आयो और बोलो कि भाई दो बेलदार चाहिए। सुनते ही हम तो झट तैयार होगा, पर जब हमने पूछी कि सेठ जी काम कहाँ है तो वो बोलो कि ईंट ढुआनी है। ईंटन का नाम सुनते ही हमने पट्ट मना कर दी। ऐसे एक एक करके कई सेठ आया। आखिर में कार में एक सेठ आयो। हमने जब काम का बारा में पूछी तो वो बोलो कि आठ दस फुट गहरो एक गड्ढा खुदवाणो है। गड्ढा का नाम सुनते ही हम तो झट तैयार होगा और कार में बैठ के बाकी कोठी पे जा पहुंचा। सेठ ने गड्ढा की जगह बताई और ई कह के अपनी दुकान पे चलोगो कि दोपहर में आकर मैं तिहाड़ी दिहाड़ी दे दूंगो। लपरलेंडी के चौतरे में से किसी को ये समझ में नहीं आया कि सेठ के उस आठ दस फीट गहरे गड्ढे का टटलू से क्या संबंध है। इसीलिए किसी को खुदा बख्श के इस किस्से में मज़ा नहीं आया। हार कर लपरलेंडी ने ही एक तरह से पूरे चौतरे की ओर से ही सवाल किया, तो तुमने वो गड्ढा दोपहर तलक खोद दियो हो? खोद दिया हो अन्यायी, असली किस्सा तो अब है। असली किस्सा? एक साथ पूरे चौतरे के मुंह से निकला। हाँ असली किस्सा। तो भाई जुहर की निवाज तलक हम गड्ढो खोद दियो। या भी सेठानी कदी चाय ला रही है तो कदी शरबत। भई वह बेचारी सेठानी ने हमारी बड़ी सेवा करी ही। काई भला खानदान की ही बेचारी, बड़ी मलूकी। एक बार तो मेरा जी में आई कि दादी की कि चिपट जाऊं। खुदा बख्श ने दांत पीसते हुए सिसकारी भरी। गड्ढा खुदाई के बीच अचानक आए इस चिपटम चिपटाई से भरे छोटे से प्रसंग को सुन लपरलेंडी समेत उसका पूरा चौतरा थोड़ी देर के लिए गड्ढे को छोड़कर एक दूसरी ही कल्पना में गोता लगाने लगा। और जैसे ही हमने सेठ की कार कोठी में घुसती देखी तो देखते ही रहमत और मैं आपस में गुत्थम गुत्था। कदी रहमत माटी का डूह में मेरे ऊपर और कदी मैं रहमत के ऊपर। सेठ ने हम दोनों को लड़ता देखा तो दौड़ो दौड़ो हमारे पे आयो और हमने छुड़ाते हुए बोलो के भाई तुम आपस में कोई बात पे झगड़ा कर रहा हो? तो भाई लाला हम दोनों चुप। सेठ ने जब जोर दे के पूछी तो तब जाके मैंने असल बात को खुलासा किया। खुलासा? खुलासा का नाम सुन सबकी आंखें हैरानी से फैलती चली गईं।
हाँ खुलासा। मैंने बताई कि सेठ जी गड्ढा खोदते वक्त यहाँ में एक मूर्ति निकली है। मूर्ति को नाम सुनते ही सेठ तो जैसे बावलो हो गो और मेरे कने आके बोलो कि दिखाइयो कैसी मूर्ति है। मैंने तहमद में लपेट के धर राखी मूर्ति दिखाई और बोलो कि सेठ जी ई रहमत कह रो है कि जब ई मूर्ति मैंने निकाली है तो ई मेरी है। अब आप ही बताओ सेठ जी कि ई मूर्ति रहमत की कैसे होगी, मेरो भी तो हिस्सा है यहाँ में। तो भाई लालाओ, सेठ ने इतनी सुनी और हमारे ऊपर टूट के पड़ो कि ई मूर्ति तिहारी कैसे होगी, जब ई मेरे गड्ढा में निकली है तो मेरी हुई। यार खुदा बकस, सेठ ने ई बात तो सही कही ही, लपरलेंडी ने बेहद भोलेपन से कहा। लपरलेंडी तू भी है कोरो बावलंडी। मेरे यार सेठ की तो ऊ खाली जगह पर ही मूर्ति तो हमने निकाली ही। ये बात भी तेरी सही है, लपरलेंडी खुदा बख्श से सहमत होते हुए बोला। अब कही तैने असली बात। तो भाई यासु पहले के सेठ कुछ कह तो मैंने ऐसी तुक्का भिड़ा दियो कि सेठ जी ई मूर्ति तो घड़ी कीमती ना होएगी क्या। मैंने तो इतनी कही, सेठ ने तुरंत अपनी जेब से पाँच पाँच सौ का चार नोट निकाला और उनमें सु हज़ार हज़ार देते हुए बोलो कि ले तीन तीन सौ तिहारी दिहाड़ी और बाकी का तिहारा इनाम। बस भाई लाला, सेठ के इतना कहते ही मैं तो वापे बिना टिकट चढ़ गो कि सेठ जी लखों की मूर्ति ए लेके हम मन ने हजार हजार रुपया में चूतिया बढ़ा रहा हो। ठीक है, हम अभी पुलिस पे जा रहा है। पुलिस को नाम सुनते ही सेठ तो घबरा गो और फिर तो वह मूर्ति के बदला में सौदा कितने में पटो पतो है? पूरा दो लाख में। पूरे चौतरे को मानो अपने कानों पर यकीन नहीं हुआ। ए, वह मूर्ति का सेठ ने दो लाख रुपया दिया हा? ऐसी कहा बात ही वह मूर्ति में? लपड़लेंडी ने हैरान होते हुए पूछा। अन्यायी, जब वह सेठ ने तुमको दो लाख दिया हा तो वहाँ ने कितना कमाया होगा? चौतरे से दूसरे ने कहा। अभी तो आगे सुनो। दो लाख दे के वह सेठ ने हम अपनी कार में बिठाया और बस अड्डा पे जब तलक खड़ो रहो जब तलक हमारी मोटर चलना पड़ी। खुदा बकस यार, ये तो अच्छो बिजनेस है। अन्यायी, तिहारी तो एक ही गड्ढा ने किस्मत बदल दी। बाड़ी कलसू हम भी गड्ढा खोदण दिल्ली जाऊंगा, कदी ना कदी तो काई गड्ढा में कोई मूर्ति निकलेगी। लपड़लेंडी की आंखों में मानो छोटे छोटे जुगनू तिरमिराने लगे। अरे इनकी किस्मत में गड्ढा ना मूर्ति ने बदली है, किसी ने लपड़लेंडी को समझाना चाहा। अरे तो मैं भी वही कह रहा हूँ कि ना ये दिल्ली जाता ना गड्ढा खोदता ना वहाँ में से मूर्ति निकलती और ना इनकी किस्मत चमकती। घंटा की किस्मत और घंटा की मूर्ति मेरे यार। सेठ भी वाह बखत मूड़ पकड़ के खूब रोए होएगो जब ऊ वाह मूर्ति बेचण गए होएगो।
मुंह पकड़ के रोए होए वो कहा मतलब? मैं कुछ समझो ना। लपरलंडी हकबका गया। और तू कहाँ समझ रो है? अरे जो मूर्ति वह गड्ढा में निकली ही वो तो एक मामूली सी मूर्ति ही जो हमने पहले से खरीद राखी ही। हमने तो घिस घिस के ऐसी बना दी जैसे कितनी पुरानी है। मेरे यार, हमने तो उल्लू का पट्ठा व दिल्ली के सेठ को टटलू काटो हो। टटलू काटो हो तो फिर तिहारी वो गुत्थम गुत्था हाथा पाई, सब डिरामा हो। तिहारे एक बात समझ में ना आई कि खुदा बकस और रहमत मेवात सु दिल्ली गड्ढा खोदण जाऊंगा। भाई वाह, मान गा, असली मर्द निकला तुम तो। लपड़ लंडी ने खुदा बख्श और रहमत की दिलेरी और चालाकी को सराहते हुए कहा। लपड़ लंडी का पूरा चौतरा खुदा बख्श और रहमत के इस कारनामे यानी दुस्साहस भरे टटलू को सुन दांतों तले अंगुली दबाकर रह गया। इसके बाद तो खुदा बख्श ने जैसे पीछे मुड़कर नहीं देखा। कभी नकली मूर्तियों को बेशकीमती बताकर तो कभी सोने की नकली ईंटों के बल पर उसने ऐसे ऐसे मोटे टटलू काटे कि देखते ही देखते पूरे इलाके में टटलू सेठ के नाम से उसकी जो शोहरत और इज़्ज़त बनी, उसके चलते छोटे छोटे टटलूबाज उसे अपना उस्ताद और आदर्श मानने लगे। इलाके के पहले कामयाब टटलूबाज के रूप में टटलूबाजों के बीच आज भी टटलू सेठ यानी हाजी खुदा बख्श का नाम बड़ी इज्जत से लिया जाता है। मगर उसके बिचले लड़के नियाज ने मानो उसकी इज्जत मिट्टी में मिला दी। जिन टटलूबाजों के बीच उसका नाम बड़े सम्मान के साथ लिया जाता था, उन्हीं के बीच वो जैसे अब मुंह दिखाने लायक नहीं रहा। कलसंडा यानी डमरू से बेहतर और कोई ज़रिया नहीं हो सकता जो इस पूरे मामले की सही और पुख्ता जानकारी दे सके। मगर इस डमरू के साथ दिक्कत ये है कि जब से वो जमाती होकर आया है तब से वो अपनी ही दुनिया में रमा रहता है। हर वक्त जब देखो बस तस्बीह के मड़कों से उसकी उंगलियों के पोर बतियाते नज़र आते हैं। बल्कि अब तो उसने मस्जिद जाने का रास्ता भी बदल लिया है। वैसे भी वो पिछले कई दिनों से दिखाई नहीं दे रहा है। लपरलैंडी के पेट में मारे मरोड़ों के अनगिनत गोले रड़कने लगे कि वो कैसे इस डमरू से संपर्क साधे। आखिर लपरलैंडी क्या करे? ये तो गनीमत था कि अगले दिन डमरू उसे नज़र आ गया। इससे पहले कि अपनी दुनिया में खोया डमरू उसकी पहुंच से दूर होता, उसने बिना किसी देरी के उसे दबोच लिया। अरे भाई हाजी डमरू साहब, ऐसी कहाँ नाराज़गी है जो तैने रास्ता ही बदल लियो? लपड़लंडी ने शिकायत भरे लहजे में व्यंग कसते हुए कहा। डमरू की उंगलियों में सरसराते तस्बीह के मणकों ने चौंक कर देखा, कहा कुछ नहीं। मेरे यार, ऐसी इबादत भी कहाँ काम की जो दुनियादारी है भुला दे। लपड़लंडी ने आज जैसे तय कर लिया कि वो इस नए नए इमाम को ऐसे नहीं जाने देगा। काका, ऐसी कोई नाराज़गी ना है, बस ऐसे ही फुर्सत ना मिल रही है। हाँ भाई लाला, अब कहाँ मिलेगी तो है फुर्सत, देवर भावज की टिसल फिर से जो दूर हो गई है। सुनी है अब तो भर भर कटोरा मेहरी भावज अपने आप नोहरा में दे जावे है।
कहीं अपनी भावज को तैने मीटर तो ना खींच दियो है? एक कुटिल मुस्कान उछालते हुए आंख मारी लपरलैंडी ने। तू भी काका कदी कदी बेमतलब की बात करे है, ऐसो कुछ भी ना है। अच्छो, अब हम बेमतलब की बात करें हैं। ठीक है, कसूर तेरो ना है। काई ने सही कही है कि मतलब निकलो हीर को तो खड़े दिखायो तीर। सब बखत बखत की बात है लाला। लंबी गहरी सांस ले उसे धीरे धीरे बाहर छोड़ते हुए लपरलैंडी ने डमरू की ओर कनखियों से देखा। ऐसी कोई बात ना है। इतना कह डमरू ने तस्बीह को आराम दे उसे जेब के हवाले किया और चौतरे पर चढ़ गया। लपरलैंडी के नथनों से निकली गहरी फुंकार ने डमरू पर सही असर किया। इधर उधर की बात करते हुए लपरलैंडी जल्दी ही उसी मुद्दे पर आ गया जिसकी वजह से उसके पेट के मरोड़े उसे दम नहीं लेने दे रहे थे। डमरू यार, या टटलू के घर में ये कहाँ टिसल फिस चल रही है? काका, खुदा तलक मोहे तो कुछ पता है ना, डमरू ने बड़े भोलेपन से उत्तर दिया। यार तू भलो इमाम को चौदो बणो अन्यायी, यासे तो तू तभी चौको हो जब जमात में ना गयो हो, कम से कम मानस तो हो। मेरे यार, पड़ोस में इतनो तगड़ो कांड होगो, तू कह रहो कि मुझे कुछ पतो ना है। लपरलैंडी एकाएक हत्ते से उखड़ गया। एक बात कहूँ डमरू, बुरा तो ना मानेगा? डमरू एकदम चुप, उससे तुरंत कुछ भी कहते नहीं बना, बस टकटकी लगाए अपने सामने बैठे लपरलैंडी को निरखता रहा। तेरो माजनो ही ऐसो है, तेरी उस सिंगार वाली भावज तेरे बारे में सही कहवे है। अगर तो में इतनी अकल होती ना तो अब तलक तेरो घर बस चुको हो तो तू अपनी इस भावजन को रहमो करम पे ना रहतो। कहते कहते लपरलैंडी का चेहरा तमतमा उठा। लपरलैंडी के इस लानत मलामत पर डमरू भीतर तक तिलमिला गया। लगा जैसे जांग पर हुए कच्चे बाल तोड़ को किसी ने जोर से भींच दिया। ठीक है, तू अपनी इबादत में घुसो रहे, फिर तो रहे ये तस्बीह है। डमरू के लिए चौतरे से उतरना मुश्किल हो गया। इससे पहले कि वहाँ कोई और आता, उससे पहले डमरू ने अपने ऊपर डाली हुई भोलेपन और अनजान बने रहने की चादर उतारने में ही अपनी भलाई समझी। काका, सुनी तो मैंने भी है कि नियाज और नजराना में कुछ खटपट हुई है, पर या की असल वजह कहा है यह पता लगाने की पूरी कोशिश करूँगा। लपरलैंडी होठों ही होठों में अपनी कामयाबी पर मुस्कुराया। तीर एकदम निशाने पर लगा। लपरलैंडी होठों ही होठों में अपनी कामयाबी पर मुस्कुराया। तीर एकदम निशाने पर लगा। फिर डमरू को कुछ सूत्र थमाते हुए बोला, खटपट तो हर घर में चलती रहवे है, पर याको मतलब ई ना है कि बात तलाक तक जा पहुँचे। मोहे तो ये खटपट ना कुछ और ही टिसल फिसल लगे है। अंधेरे में यूं ही तीर छोड़ते हुए बोला लपरलैंडी, कोई और टिसल फिस?
हाँ, यहाँ में ज़रूर कोई गहरी बात है, वरना नजराना जैसी अल्लाह की गाय के संग इतनो बड़ो जुल्म ना हो तो। कहते कहते लपरलेंडी एक गहरे विषाद में उतरने लगा और किबला की तरफ मुंह करके दोनों हाथों को उठा उन्हें कानों की लौ के बराबर ले जाते हुए डमरू को सुनाते हुए बोला, रहम कर खुदा, ऐसी भली और नेक औरत के संग भी अगर आदमी निभा न सके तो वासु बड़ो निर्भाग या दुनिया में कोई और ना है। बातों बातों में उन दोनों का इस ओर ध्यान ही नहीं गया कि सांझ के गहराते खामोश झुटपुटे में सफ़ेद बगले अपने अपने घोंसलों को छोड़ चमगादड़ों के साथ ठिठोली कर रहे हैं। लग रहा है मानो स्याह आसमानी चादर पर धवल थक्के तिरमिरा रहे हैं। इसी बीच सामने कीकरों में बने बगलों के घोंसलों से एक दुर्गंध भरा भभूका नथनों में समा गया। नहीं रुका गया लपरलेंडी से। डमरू, गांव बस्ती में बुगला बसना अच्छी निशानी ना है। अभी तो देखियो और कितना अजाब आएगा या गांव पे। डमरू ने बगलों के उड़ते हुए झुंड की ओर देखा। तेजी से गहराते अंधेरे में रह रहकर बगलों के झुंड से आती कर्कश आवाज़ डमरू के कानों को भी नहीं भाई। एक अनजाने अप्रत्याशित अनहोनी के डर से वो सिहरता चला गया। इससे पहले कि लपरलेंडी कुछ और कहता, वो चौतरे से उतर सीधा अपने नोहरे की ओर बढ़ गया। डमरू ने लपरलेंडी की बातों में आकर इतनी बड़ी जिम्मेदारी ओट तो ली, मगर अब उसे लग रहा है कि ये काम उससे होगा नहीं। जितना आसान इस काम को समझ रहा था उतना है नहीं। आखिर किसी के घर की दरारों, मोखियों और उसके कच्चेपन में सेंध लगाना इतना आसान थोड़े ही है। डमरू ने अपनी युक्तियों के सारे घोड़े दौड़ा लिए, किंतु सब बेकार। एक बार उसने सोचा भी कि क्यों ना अपनी सिंगार वाली भावज आमना से पूछा जाए। वैसे भी एक औरत की दुनिया का औरत को ही ज़्यादा पता होता है। मगर अगले पल ये सोचकर उसने अपने कदम पीछे खींच लिए कि कहीं आमना इसका दूसरा मतलब ना निकाल बैठे। डमरू के कई दिन इसी ऊहापोह में जूझते हुए बीत गए कि वो आमना से पूछे या नहीं, जबकि सच्चाई ये है कि इसका भेद आमना के अलावा और किसी के पास होगा भी नहीं। बमुश्किल उसने जो होगा सो देखा जाएगा का सहारा लिया और आमना से सुराग लेने का निश्चय कर लिया। अन्य दिनों की अपेक्षा डमरू की जहाँ फजर की अजान से नींद टूटती थी, आज उसने पौ भी नहीं फटने दी। ये बात अलग है कि पौ फटने से पहले परिंदे उठ चुके हैं। देर तलक डमरू यूं ही कुनमुनाता रहा और सोचता रहा कि एक समय ऐसा भी था जब इस वक्त तक घरों से आटा पीसती चक्कियों की आवाज़ें आनी शुरू हो जाती थीं, मगर अब या तो फजर की अजान से पता चलता है या कुछ गायब होते परिंदों की नस्ल के कलरव से।
जैसे जैसे सुबह का उजाला तेजी से फैलने लगा, वैसे वैसे डमरू की व्यग्रता भी बढ़ने लगी। रह रहकर उसे लगता मानो दूर से सुनाई देते कलेवा के पदचाप धीरे धीरे उसकी ओर बढ़े आ रहे हैं। आमना का इंतज़ार आज उसे इंतज़ार नहीं, हिलोरे लेता ऐसा दरिया नज़र आ रहा है जिसके थपेड़े उसे किनारे तक नहीं पहुंचने दे रहे हैं। आखिरकार वो घड़ी आ ही गई जिसके लिए डमरू ने आज पौ भी नहीं फटने दी। आमना ने महेरी का कटोरा रोज के तरह डमरू को दिया और कलेवा करने तक वो उपले निकालने बटेवड़े में घुस गई। एक एक पल का बड़ी चतुराई और सफाई से इस्तेमाल कर अभी आधा ही कलेवा किया था कि इसी बीच आमना भी अपना काम पूरा करके उसके पास आ गई। अपने देवर को किन्हीं ख्यालों में खोया देख आमना ने हल्के से मठराते हुए पूछा, डमरू कौन सी सोच में डूबो पड़ो है? अकबकाने की मुद्रा अपनाते हुए डमरू ऐसे चौंका मानो किसी ने उसे कच्ची नींद से झंझोड़ते हुए जगा दिया। ऐसी कोई बात ना है, डमरू ने जानबूझकर एक बेपरवाह हंसी उछालते हुए जवाब दिया। ना, कुछ तो बात है, नहीं तो इतनी देर में पूरा कटोरा है हलक से उतार मूछन पे ताव दे रहो हो तो। आमना उसे सोच की गहरी खंदक से बाहर लाते हुए बोली। पहले तो डमरू कुछ नहीं बोला, मगर जब उसने देखा कि आमना के कल्ले में ठिठोली करती जीभ को कुछ शक हो गया है और आंखों ने उसके चेहरे के भावों की चोरी पकड़ ली है, तब उसने होगा सो देखा जाएगा का मन ही मन स्मरण किया और पूछ लिया, या टटलू के घर में कहाँ कलेश चल रो है? तो ये कहा लेनो है वाका या कलेश सु? कल्ले में चक्कर लगा रही जीभ को रोकते हुए पूछा आमना ने। लेणो वेणो कुछ ना है, पूरा गांव में मुनादी सी पिटी पड़ी है के। जब तोहे सब पतो है तो मोसू कायरू पूछ रो है? आमना की आंखें डमरू के चेहरे पर चस्पा हो गई जैसे। डमरू चुप। इसी का डर था उसे। उसकी समझ में नहीं आ रहा है कि इस विषय पर वो कैसे माटी डाले। इस लपड़ लैंडी ने भला फंसाया उसको। आमना के होठों पर एक शोक मुस्कान फैलती चली गई। तो मेरा देवर का हलक सू या गम में महरी ना उतर रही है? का कहा मतलब है तेरो? हलक से उतरता घूंट जैसे गांठ बनकर बीच में अटक गया। तू सब समझ रो है मेरो मतलब। गीदड़ान का पकाया सू ऐसे बेर ना पके हैं। तेरो कहीं दिमाग तो ना चल गो है जो तू ऐसी ऊट पटांग बात कर रही है? कटोरे को जमीन पर लगभग पटकते हुए भन्नाया डमरू। अच्छो, अब मेरो दिमाग चल रो है, मैं अब ऊट पटांग बात कर रही हूँ। आमना एक कुटिल मुस्कान उछालते हुए बोली, तू ऐसो कर फूट ले ही सू, नहीं तो बेमतलब कुछ हो हा जाएगो। जब देखो बस सूधी कुल्हाड़ी सू लत्ता धोती डोले है। ले, मैंने कौन सा सूधी कुल्हाड़ी सू लत्ता धो दिया?
तो फिर ई कहा है जो तू यह रामायण ले बैठी? ले ई भली कही, बात छेड़ी खुद ने और मैं ले बैठी रामायण। चल तेरी बात ठीक है, पर एक बात बता, तैने ऐसी बात पहले तो कभी पूछी ना जो आज पूछ रो है। खुदा तलक भावज मोहे कुछ पतो ना है, मैं तो लपरलेंडी का चौतरों पे गयो हो तो हूँ लपरलेंडी ने बताई के। हाँ हाँ, डमरू की जान में जान लौटाई। डमरू इतना भोलो मत बन, शब्दों को चुभलाते हुए कोचा आमना ने। डमरू ने दोनों हाथों से सिर थाम लिया। उसके कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा है कि आमना आखिर कहना क्या चाहती है। मन ही मन अपनी बेवकूफ़ी पर डमरू झल्ला उठा कि उसे इस टटलू सेठ से क्या लेना देना, पर क्यों आ गया इस लपरलेंडी के झांसे में। उसे तो अपनी इबादत से मतलब रखना चाहिए। लेकिन ये क्या, अगले ही पल जैसे लपरलेंडी उसके सामने आकर खड़ा हो गया और उससे कहने लगा, यार ऐसी इबादत भी किस काम की जो दुनियादारी ही भुला दे। डमरू एक अजीब सी दुविधा में फंसकर रह गया कि वो अपनी इबादत और इस दुनियादारी के बीच एकाएक आ गए इस झोल को कैसे साधे। इन दोनों में से उसे अगर किसी एक को चुनना है तो वो किसे चुने। इस बीच उसने अपने चारों तरफ पसरे सन्नाटे में देखा तो पता चला आमना अब वहाँ नहीं है। अपने फेफड़ों में ढेर सारी हवा भर कुछ पलों के लिए रोककर उसे बाहर छोड़ा और सिर को ज़ोर से झटकते हुए खुद से कहा कि उसके लिए दोनों ज़रूरी हैं, यानी इबादत भी और दुनियादारी भी। इसलिए अब तो वो पता करके ही मानेगा कि आखिर हाजी खुदा बख्श यानी टटलू सेठ के घर में यह क्या ठिसल फिस चल रही है जिसके चलते नियाज़ को इतना सख्त फैसला लेना पड़ा। डमरू के पास अब एक ही प्रकाश स्तंभ बचा है जो उसकी डगमगाती कश्ती को सही रास्ता दिखा सकती है, और वो है उसकी बड़ी भावज नसीबन। इससे पहले कि वो अपनी इस बड़ी भावज के पास जाने की योजना बनाता, उससे पहले उसने ये बात गांठ बांध ली कि वो भूल कर भी बीच का रास्ता नहीं अपनाएगा, यहाँ तक कि बिचली भावज फातिमा को भी पता नहीं चलने देगा। डमरू ने समय रहते सारा काम निपटाया और रोटियों से कुछ देर पहले बिना किसी पूर्व सूचना के मौका देख घर पहुंच गया। हालांकि जाने से पहले उसने कई बार इस पर मनन किया कि अगर उस वक्त उसकी दूसरी भावजें यानी फातिमा और आमना वहाँ मिल गईं तब। इस स्थिति से निपटने के लिए डमरू ने तय कर लिया कि अगर इनमें से कोई भी वहाँ मौजूद होगी तो वो इस बारे में चर्चा ही नहीं करेगा, कोई बहाना बनाकर वहाँ से लौट आएगा। वैसे इतना डर उसे फातिमा से नहीं जितना इस सिंगार वाली से लगता है। नोहरे से ऐसे वक्त बेवक्त आना किसी के लिए हैरानी की बात नहीं है, इसलिए डमरू के इस तरह आने पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। नसीबन ने डमरू को आया देख पहले से उसकी रोटियों में देसी घी गोद गोद कर भर दिया। इधर डमरू ने उचटती निगाह से अपने आसपास देखा तो वो समझ गया कि इससे अच्छा मौका और नहीं हो सकता।
भावज या टटलू के घर में कहा बात होगी? डमरू ने बेहद सावधानी बरतते हुए पूछा। बात कहा, बेमतलब वह अल्लाह की गाय जैसी बहू पे तूफान लगा रहा है कि नजराना को चाल चलन ठीक ना है। बिल्कुल भी खुदा का खौफ ना रहो, बेड़ा गरक जाएगो इनको। दिया लेके ढूंढा सू भी ना मिलेगी ऐसी भली बहू। एक ही सांस में सारा किस्सा बयान कर दिया नसीबन ने। वैसे ये बात जचे तो है ना, तीन तीन बालकन की माँ पे ऐसो इल्ज़ाम लगाना अच्छी बात ना है। डमरू ने निवाले को बीच में रोकते हुए कहा, सब नसीब का खेल है बीरा, कहाँ तो बहून का भी टोटा पड़ रहा और कहाँ तलाक होते ही बेटी वाला टटलू के आगे पीछे डोल रहा है। ये तो पूरा गांव इनकी थूथू कर रो है, जासू ई रुको पड़ो है, नहीं तो अब तलक नियाज को दूसरो निकाह हो चुको हो तो। नसीबन का चेहरा धीरे धीरे खींचने लगा। वैसे नियाज ने उस सही में तलाक दे दी है? डमरू की जिज्ञासा उछाल मारने लगी। तलाक दी है जभी तो नजराना पीहर में बैठी है। अब जब सारो गांव इन पे माटी गेर रो है तो हरामी गधा सा भरता डोल रहा है कि काई तरह राजीनामा हो जाए। कौन डोल रो है गधा सो भरता? जानी पहचानी आवाज़ पर डमरू ने पलट कर देखा। आवाज़ किसी और की नहीं, उसकी बिजली भावज फातिमा की है। वही ढेठ खुदा बकस और कौन, नसीबन ने बताया। वैसे तो दुनिया सेठ बनी डोले है, सौ मुसान ने खाके हाजी बना हांडे है और करम ऐसा कि बताते हुए शर्म आवे है। वैसे ये सारा बीज या हरामी टटलू का बोया हुआ है, वाई की ही बेटा बहू पे गलत नज़र। जब बहू काबू में ना आई तो ये अफवाह उड़ा दी कि वाह को चाल चलन ठीक ना है। ऐसा ढेठ रावणन सु हम कहान तलक बस्ती डोलें। ये तो ऊ बात होगी के वहीं बहू को पीसणो वहीं ससुर की खाट, निपटत आवे पीसणो सरकत आवे खाट। एक ई घर ही तो हमारे आसरो है, वाई भी छोड़ दें तुम कहाँ जाएं? जब हम अपना घरन में ही महफूज ना हैं तो और कहाँ होंगी? अब बताओ, तीन तीन बालकन की तो होगी ना ज़िंदगी ख़राब। फातिमा की आंखें मारे गुस्से और क्षोभ के तप उठी। बाप तो बाप, वो नियाज भी पूरे ढेर निकलो, जाने बाप का सिखाया में आके नजराना तलाक दी। तीन तीन बालक पालना हंसी खेल है। नसीबन अपनी दौरानी के क्षोभ में शामिल होती हुई बोली, पर सुनी है कि नियाज वाए लाने पर राजी हो गो है। फातिमा ने जो सुना उसके आधार पर पूछा। ना हुए हुए तो हमारे ई देवर कद काम आएगो? आखिर वही हो गया जिसका डर था। पता नहीं कहाँ से आमना ऐन मौके पर आ टपकी। लगता है उसने अपनी जिठानियों की पूरी बात सुन ली है। ले आगी है असली लंकारी, काई के घर में आग ना लगे तो ये रंडी लगा दे। आमना के आते ही नसीबन उसे गरियाते हुए बोली।
वैसे सांपड़ का सा कान है हरामण का, दूर सुई भाप ले है कि कौन कहा बतला रो है। फातिमा भी नसीबन का साथ देते हुए बोली, देखो बहान, अब तम चाहे मोहे लंकारी कहो या सांपण, पर खरी बात तो ई आमना कह के मानेगी। कलने में जीभ को फिराते हुए आमना ने बैठते हुए कहा, यहाँ मैं खरी बात कहाँ सुआगी? फातिमा ने झल्लाते हुए पूछा। खरी बात ही तो है कि हमारे या देवर है वह नजराना की बड़ी चिंता हो रही है। नोहरा में कलेव देण गई तो ई हूँ भी मोसू पूछ रो हो। धसड़ी, अगर याने पूछ ली तो कौन सो गुनाह कर दियो जो तू बात को बतंगड़ बना रही है? नसीबन डांटते हुए बोली आमना को, ले मैं बात को बतंगड़ बना रही बताई। इसके बाद आमना ने दालान में नज़र घुमाकर देखा और फिर बेहद धीमी आवाज़ में लगभग फुसफुसाते हुए बोली, मोहे तो यह दाल में कुछ और ही कालो दिख रो है। तू तो भली दूरबीन हुई बहान जो तोहे सारो कालो पीलो दिख रो है। तू भी बके कि तोहे या दाल में कहा दिख रो है। फातिमा ने व्यंग करते हुए कहा, फातिमा कहीं हमारो ही देवर व नजराना के चक्कर में तो ना है? डमरू की ओर देखकर फिर से हंस पड़ी आमना। भावज या तो या समझा ले नहीं काई दिन छिनाल तू काई दिन मानस मरवा के मानेगी, जो मुंह में आवे बकती होवे। डमरू का वाक्य पूरा होने से पहले नसीबन अपनी दौरानी आमना पर बिना टिकट चढ़ बैठी। कुछ कहना सु पहले सोच ले करके मैं कहा कह रही हूँ। फातिमा भी अपनी जिठानी का साथ देते हुए बोली, मैं तो बहुत सोच लूँ, पर तम या डमरू सुई तो पूछो कि वह हरामी टटलू के घर में या की कदसू दिलचस्पी हो गई। वैसे कसूर या बेचारों को भी ना है, आजकल या की लैंडी व लपड़ लैंडी से कुछ ज़्यादा ही जुड़ रही है। अपनी तो लुगाई वापे रुकी ना, हमारा देवर सुबह नजराना के बारे में पूछ तो डोले है। तैने कद देख लियो ई वासु बतलाते हुए? नसीबन पहली बार थोड़ी विचलित हुई। यही बता रो। आमना ने डमरू के मुंह पर ही सच सच बता दिया। डमरू से कुछ भी जवाब देते नहीं बना। इधर नसीबन और फातिमा भी चुप। मेरी मानो तो तम दोनों भावज अपना या देवर की आगे ठंडी करना का इंतजाम करो। जमात में तो ई दुनिया दिखाए को गयो हो, तब ना जानो या का मन में कहा है। रही सही कसर भी पूरी कर दी आमना ने। डमरू बीरा एहसान सु दूर रहकर, ये इज्जतदार मानस ना है। डमरू को छोटी सी नसीहत दे नसीबन ने बात यहीं ख़त्म करना मुनासिब समझा। सारा गांव में एक यही पटवारी बचो है जो ऊर लपड़ लंडी यासू पूछेगो। ई तो ना है कि चुपचाप पांचों बखत की निवाज पढ़तो रहूं। आमना ने जी भरकर डमरू की जैसे आरती उतार दी। डमरू कुछ नहीं बोला, चुपचाप उठा और नोहरे की ओर चल दिया। उपन्यास हलाला की कहानी जारी रहेगी अगले भाग में।